नमस्कार दोस्तों आप देख रहें GTS का सबसे भर समन्द यूट्यूब चैनल GTS Original GTS से जुड़े सब भी लिटेस्ट ख़बर वाने के लिए ये चैनल जरू सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों चारो तरफ से ख़बर आ रहा है कि ग्रेचुएटी एमाउंट जो है वो 5 लाग से 1,5 लाग कर दी गई है तो क्या ये सच है और केबिनेट से एप्रूवाल मिलने को 10 दिन हो गया लेकिन अभी तक कोई भी लिखित ओडर नहीं आया है तो क्या इस महीने ये ओडर नहीं आएगा क्योंकि अगर ओडर इस महीने नहीं आता है तो जूलाई में नया सेलारी नहीं मिलेगा इस बारे में हम बात करेंगे All India Postal Employee Union यानि की AIPEU GTS के General Secretary स्रीपी पांडुरंगराउजी से तो चलिए उनको फोन लगाते है हलो हलो हाँ नमस्ते सार हम GTS और यूटीब चैनल से बोल रहे हैं हाँ जी सार वो केबिनेट में जो एप्रुवार मिला उसका ओडर क्या आ गया है और कितने दिल लग सकता है नहीं इस महीने आजाएगी आम चल रहे है परिल मून इस महीने आ जाएगी हाँ आगे अरियस का बारे में प्रिक्सेशन का पारे में कुछ आड़ आएगी इस महीने अंद के अश्य जो ग्याच्वेट ती और में उंठे हो क्या पांच लाग लाग जाएगा तबी आटर रहे जा सब्सक्राइब कोई भी मालूम नहीं अभी तक क्या-क्या मेलता है आडर आने के बाद इस महीने आ जाएगी अधने बाद दोस्तों जैसे के आपने सुना कि अभी तक कोई लिखित और नहीं आया है और इस महीने के अंत में आ जाएगा और जो ग्रैच्वेटी आमाउंट ह चारो तरफ फैल रही है एक अफवा है क्योंकि अभी तक कोई लिखित और नहीं आया है तो एक ग्रैच्वेटी अमाउंट आपको पांच लाग भी मिल सकता है तो दोस्तों आफवेट कीजिए लिखित और आने के बाद ही पता चलेगा कि ग्रैच्वेटी अमाउंट